हाय, सो फाइनली वो समय आ गया है। यस, आज की इस वीडियो में हम लॉन्च कर रहे हैं MHTCET 2025 की हमारी बैच। एंड यस, आज की वीडियो वही है जिसका आपको काफ़ी समय से इंतज़ार था। बात करते हैं हमारी बैच के टाइप्स के बारे में। सो हमारी बैच बेसिकली दो प्रकार की है, दो टाइप की बैच है। सबसे पहले पहले MHTCET physics की संपूर्ण लाइव बैच, जिसमें हम सारा का सारा सिलेबस कवर करेंगे, राइट। एंड दूसरी बैच है हमारी ड्रॉपर्स बैच, जिसका दूसरा नाम आप MHTCET advance batch भी रख सकते हो। दो प्रकार के स्टूडेंट होते हैं। एक टाइप के स्टूडेंट होते हैं जिनको चाहिए कि हम थोड़ा-थोड़ा पढ़ते रहें, थोड़े-थोड़े सम्स करते रहें। दूसरे प्रकार के स्टूडेंट होते हैं कि सर मैंने तो इसी महीने में पूरा सिलेबस कवर कर दिया था, मुझे आज इलेवेंथ चैप्टर पढ़ने का मन है, मुझे आज ट्वेल्थ चैप्टर का MHTCET cover करना है। तो ऐसे स्टूडेंट्स को हम एडवांस स्टूडेंट्स भी कह सकते हैं, एज वेल एज ऐसे स्टूडेंट्स को हम ड्रॉपर स्टूडेंट भी कह सकते हैं, जिनको नॉलेज एडवांस में रहता है, यानी जिनको प्रायर नॉलेज टॉपिक्स के बारे में रहता है। सो रिक्वायरमेंट्स को ध्यान में रखते हुए बैचेस भी हमारी दो प्रकार की हैं। सो आप सोचोगे इनमें फ़र्क क्या है? इनमें सबसे बड़े में बड़ा यहाँ पर एक ही फ़र्क है। अ, देखो, लाइव लेक्चर्स यहाँ भी होंगे, लाइव लेक्चर्स यहाँ भी होंगे, डाउट सॉल्विंग यहाँ भी होगा, डाउट सॉल्विंग यहाँ भी होगा। एक्स्ट्रा यहाँ पर यह है कि यहाँ पर जो ओल्ड रिकॉर्डेड बैचेस हैं उनकी अवेलेबिलिटी भी यहाँ पर हो जाएगी, जिससे जो चैप्टर आपको एडवांस में पढ़ने की डिजायर है, राइट, आपको वेट नहीं करना है तो आप यहाँ से वो कर सकते हो। कई बार क्या होता है, स्टूडेंट्स कहते हैं कॉलेज में इस चैप्टर का एग्जाम है ऐसा वैसा, तो उसमें वो वाला बेनिफिट आप यहाँ पर क्लेम कर सकते हो। एक चीज़ और मैं बता दूं, आप MHTCET का अगर मेरा बैच होते हो एनरोल, ये आज इस साल के लिए नहीं, हमेशा ये चीज़ वैलिड होती है, तो आपको फिजिक्स के बोर्ड एग्जाम्स में जो न्यूमेरिकल्स होते हैं, ओके, वो एक्स्ट्रा करने की ज़रूरत नहीं होती है, because MHTCET की बैचेस हमारी बेसिक्स से स्टार्ट होती हैं और अगर आपको बेसिक्स आ गए सम्स करने तो फिर बोर्ड एग्जाम हो, MHTCET हो, सम्स एक ही रास्ते पे एक ही तीर से दो निशाने लग जाते हैं। बात करते हैं हमारे रिकॉर्ड ब्रेकिंग रिजल्ट्स के बारे में। हर साल हम कुछ ना कुछ यूनिक वे में रिकॉर्ड तोड़ते हैं एंड यस, इस साल भी हमारे रिकॉर्ड्स काफ़ी ज़्यादा यूनिक हैं। काफ़ी ज़्यादा मैं प्राउड हूँ मेरे स्टूडेंट्स पे जिन्होंने अपनी लाइफ चेंज कर दी। 2023 में आया था 9 परसेंटाइल, आप कह सकते हो before RG lectures, after meeting me percentile बन गया 85.93 परसेंटाइल। 19 परसेंटाइल कल्पेश का बन गया 93.12 परसेंटाइल।
35 परसेंटाइल बन गया 90 परसेंटाइल। उसी प्रकार से यहाँ पर बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जो हमारे पिछले इस साल के बैच के यानी 2024 बैच के स्टूडेंट 37 परसेंटाइल बन गया 90, 47 परसेंटाइल बन गया 90, उसी प्रकार से 39 बन गया 93, 44 बन गया 94। आप देख सकते हो मल्टीप्लिकेशन में सक्सेस है। ओके, सक्सेस मल्टीप्लाई हुई है लिटरली। ओके, सो इसी प्रकार से यहाँ पर ये हो गया हमारा ड्रॉपर्स बैच का रिजल्ट आप कह सकते हो, यानी जो भी ड्रॉपर स्टूडेंट हमारे साथ एनरोल थे, राइट। एंड उसी में से अगर हम देखें जनरलाइज रिजल्ट, राइट, जो फ्रेशर स्टूडेंट की रिजल्ट थी, तो यहाँ पर ये हमारे एज यूजुअल जैसे आप देखते हो 99 के ऊपर वाली रेंज में, सो ये है हमारे 99 परसेंटाइल प्लस वाले हमारे टॉपर्स। ओके, मैं इनके लिए भी खुश हूँ, ऐसा नहीं है आप सोच रहे रहोगे यूजुअली लोग पहले ये दिखाते हैं मैं 99 अबव आया है, यस मैं खुश हूँ, बट वो हर साल होता है। ओके, मैं ईगो से नहीं कह रहा हूँ, मैं ह्यूमिलिटी से कह रहा हूँ। ये जो डिफरेंस है ये एज अ टीचर मेरे दिल को बहुत ज़्यादा खुशी पहुँचाता है, इस वजह से मैं पहले इन चीज़ों का जिक्र कर रहा हूँ। चलिए, सो इसी प्रकार से यहाँ पर आप देख सकते हो इस साल के हमारे 99 परसेंटाइल वाले टॉपर्स, then 98 percentile वाले पर्सन, एंड उसके पीछे का रिकॉर्ड मेंटेन नहीं करते हैं because उसका ग्राफ काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ हो जाता है। बात करें 2023 रिजल्ट की, अगेन आप देख सकते हो ये सारे स्टूडेंट्स का 99 के ऊपर है। ओके, because 99 के ऊपर वाला ही क्राउड मेंटेन कर सकते हैं। जैसे जैसे परसेंटाइल नीचे आता है 96 के ऊपर तो बहुत सारे लोग हो जाते हैं, फिर कोई स्टूडेंट को दुख हो जाएगा इनकेस अगर उसका फोटो मिस हो गया तो। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ एंड डिस्कस करते हैं यहाँ पर हमारा आ, हर साल का हाईएस्ट। सो आप देख सकते हो 2018 से हमारा रिकॉर्ड मेंटेन है, राइट। 2018 से हमने स्टार्ट किया था but record maintain Covid period से हमने किया। सो आप देख सकते हैं हर साल हाईएस्ट परसेंटाइल बढ़ता गया है। एंड अगर ये स्टेटिस्टिक्स को मैं देखता हूँ सो 2025 में मेरे ऊपर सबसे ज़्यादा प्रेशर होगा because इस साल मुझे रिकॉर्ड तोड़ना पड़ेगा 99.95 का रिकॉर्ड, जो कि काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर चैलेंजिंग है, राइट, है ना। एंड मुझे उम्मीद है कि वो लॉन्ग टर्म बैच वाली स्टूडेंट्स ही वाले स्टूडेंट्स ही तोड़ पाएंगे because वही मेरे साथ लंबे समय तक कनेक्टेड होंगे। हाँ, बात करते हैं फाइनल स्टेप की। सो क्लास ट्वेल्थ के लेक्चर सारे लाइव होंगे MHT CET के। MHT CET के जो बेसिक्स लगते हैं वो यहाँ पर कवर होंगे। बोर्ड एग्जाम्स की अगर मैं बात करूँ, बोर्ड एग्जाम्स का थियोरी कोई भी करा सकता है, कहीं से भी आप कर सकते हो, इतना मैटर नहीं करता है। आपके कॉलेज टीचर करा सकते हैं। मेरे वन शॉट आप अगर मल्टीपल टाइम्स देखो वहाँ से कर सकते हो, कहीं और से कर सकते हो, ऑफलाइन क्लासेस से कर सकते हो। मैं हैवीली एनरोल्ड हूँ इंजीनियरिंग बैचेस में, तो इस वजह से बोर्ड एग्जाम की बैचेस में लॉन्च नहीं करता हूँ because engineering में मैं खुद तीन सब्जेक्ट लेता हूँ, वो भी छः यूनिवर्सिटीज़ के, तो राइट, 24 आवर्स ही हैं एक दिन में। सो बेसिकली MHT CET के लिए जितने भी बेसिक्स चाहिए, सम्स सीखने के लिए जितने भी बेसिक्स चाहिए, सारे के सारे इस बैच में हैं, तो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम कहीं पर भी नहीं आएगी। एंड ऑब्वियस सी बात है, कॉन्सेप्ट डिस्कशन होता ही है, सम्स हम बिना कॉन्सेप्ट डिस्कशन के एनीवेज नहीं कर सकते हैं, तो आपको बेसिक्स का थोड़ा सा भी टेंशन नहीं लेना है। बेसिक्स कवर होते हैं बैच में, यही रीज़न है कि लोगों का इतना मैसिव जंप हो रहा है, 9 से 85, 19 से 93। तो बेसिक्स का आप बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना। इवन हमारी जो इंजीनियरिंग की बैचेस होती हैं वो क्लास 11 से स्टार्ट होती हैं। पहला लेक्चर स्केलर एंड वेक्टर का होता है मेरा इंजीनियरिंग में, सो आपको वो टेंशन थोड़ा भी नहीं लेना है। क्लास 11 होगा प्री रिकॉर्डेड, उसका रीज़न है क्योंकि हमें मोमेंटम ब्रेक नहीं करना है, राइट right? अगर इस समय पे कोई स्टूडेंट रे ऑप्टिक्स का थ्योरी पढ़ना स्टार्ट करेगा, करीबन करीबन 20 दिन का समय लग जाएगा वो कवर करने में, जो कि वर्थ ही नहीं है। अभी आपको ट्वेल्थ का सिलेबस उसके 16 चैप्टर पहले करने हैं, आप कहाँ थर्मल प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर और रे ऑप्टिक्स अभी पढ़ते रहोगे। सो ट्वेल्थ का वेटेज होता है 40 मार्क्स, टेंथ का वेटेज होता है 10 marks. As of now दिसंबर तक हमारी ये बैच होगी। सो दिसंबर तक हमारा जो फोकस है, मैं ओपनली बता रहा हूँ, ये 40 मार्क्स के ऊपर हमारा फोकस है। बट यस, हम ये करेंगे ऑब्वियसली, बट मेजर प्रायोरिटी इसको देंगे because हमें साइमल्टेनियसली बोर्ड्स भी करना है। मैं चाहूँ बोल सकता हूँ 11th भी अपन लाइव करेंगे, फिर क्या होगा, फिर आपका बैकलॉग बढ़ेगा, आप पढ़ाई से डिस्ट्रैक्ट होते जाओगे, बोलोगे मैं ये करूँ कि ये करूँ, कॉलेज का प्रैक्टिकल करूँ कि ऑफलाइन क्लास करूँ कि या सीईटी का करूँ, तो वो ऐसा हो जाएगा कि मैंने अपनी जिम्मेदारी तो पूरी कर दी, बट मैंने बस ऐसे वो अपने सर से जिम्मेदारी हटा दी कि बाकी तुम जानो। तो मेरा एक्सपीरियंस मुझे पता है कि वो 11th वैसे भी दिसंबर तक किसी को रुचि ही नहीं रहती है करने की, सो उस वजह से वो प्री रिकॉर्डेड है। डाउट सॉल्विंग कवर होगा through the Google form and 3 lectures अभी एज ऑफ now रहेंगे, मिनिमम 90 मिनट्स ईच। ये मिनिमम मिनिमम मैंने यहाँ पर मेंशन किया है। लेक्चर्स का समय ऑब्वियस सी बात है रात में होगा ताकि आपके कॉलेज को कुछ भी इंटरप्शन ना हो, एंड टाइमिंग एंड ये सब चीज़ें कोर्स के अंदर, अ, म्यूचुअली डिसाइड करके सब सेटल हो जाएंगी। बात करते हैं फीस के बारे में। सो जो लाइव बैच है सिर्फ उसकी फीस है 1599 एंड जो ड्रॉपर बैच है जिसको आप दूसरे भाषा में एडवांस बैच भी कह सकते हो उसकी फीस है 1999। Call और Whatsapp आप इस नंबर पे कर सकते हैं अगर आपको कुछ भी फर्दर क्वेरी है तो। rglectures.com के थ्रू आप एनरोल कर सकते हो, RG Lectures app के थ्रू आप एनरोल कर सकते हो। जो लोग आईफोन यूज़र्स हैं उनके एनरोलमेंट का प्रोसेस हल्का सा अलग है, वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। बट येस, आप iOS app में कोर्स देख सकते हो because मैं खुद भी iOS user हूँ, तो, अ, प्रोसेस हल्का सा अलग है, बाकी सारी चीज़ें एज it is same है।
उम्मीद करूंगा कि यहाँ पर कोई 2025 बैच का स्टूडेंट इस रिकॉर्ड को तोड़े, because साल बाय साल मेरे ऊपर काफ़ी प्रेशर बढ़ते गया है। <laughs> सो, मुझे खुद आप लोगों से होप्स एंड एक्सपेक्टेशंस हैं, राइट। एंड फर्दर मोर उम्मीद करूंगा कि आपका सफ़र फिजिक्स में जो नफ़रत होती है लोगों को सम्स करने में, जैसे इन स्टूडेंट्स ने अपना डिसीजन लेके अपनी लाइफ चेंज की, उसी प्रकार से मैं भी सोचूंगा कि आपका भी कुछ मैं आपके लाइफ में वैल्यू ऐड कर सकूं। So that was all for this video. मैंने MHTCET 2025 batch की सारी चीज़ें मेरे साइड से क्लियर कर दी, बाकी जिम्मेदारी पूरी की पूरी आपकी है। होप सो जल्दी मिलेंगे हम MHTCET live class में। ऑल the best. कुछ भी डिटेल्स रहें फ़ोन नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। Wish you the best.